हलो फ्रेंड्स नमस्कार कैसे हैं आप लोग आप लोग से सवाल मुझे पूछना है क्या आप लोग जानते हैं कि शौट हैंड का मतलब क्या होता है दूसरा सवाल आपके लिए क्या आप जानते हैं स्टैनोग्राफी का मतलब क्या होता है मुझे यकीन है कि आप मैंसे 90 परतिशत लोगों को इन दोनों के बीच का डिफरेंस नहीं बता हुआ चली मैं आपके सामने इसके डिफरेंस को क्लियर कर देता हूँ लेखिए शौट हंड का मतलब होता है जब हम किसी भी spoken words माली जो कोई speech चल रही है उस speech को छोटा करके symbols के भाशा में या किसी भी तरह से हम उसको पूरी noted कर लेते हैं that is called short hand मतलब एक तर्कीब है एक तरीका है शौट हंड लिखने का जब भी कोई बोल रहा है बोलते हुए सभी उसके words को उसके phrases को उसके वाक्यों को जब हम copy पर उतार लेते हैं that is called short hand short hand मतलब हाथ छोटा करके लिखे देना that is called short hand अब इस short hand को जब आप वापस से एक return form देंगे letter हो या कोई article हो या कोई testimony हो जब वापस इसको आप टाइप करेंगे that will be called stenography आपने कहीं दिखा हुआ इसे दिल्ली गवर्मेंट में MCD के अंदर एक post निकलती है that is called stenotypist मतलब stenotypist मतलब कि वो टाइपिंग भी करें typing मतलब कोई आप किसी ने English में लिख कर के दिया माल लिजे किसी ने letter बनाया English में उसको लिखा उसको बोलगे विसको आप computer पर टाइप परे that will be called stenography so you can say आप देर a stenotypist ठीक है so stenography मतलब transcribe करना is called stenography while you take dictation in the form of symbols या फिर छोटा करके अगरेजिक शब्दों को जिसे please को pls कर दिया plz कर दिया constitute को consti कर दिया इस तरह से अब हम लिखते हैं that will be called shorthand ये basic differences ये वीडियो कैसे लगा प्लीज अगर आपको ये मेरा बताया गया जो मैंने आपको बताया अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए जिने आप लगता है कि ये बात जाननी जाहिए thank you very much for watching this video stay tuned bye bye take care